जय हिंद साथियों, AmitRailway में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग एसएससी स्टेनोग्राफर 2022 में पूछे गए GK/GS करंट अफेयर्स के महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। आपको हम बता दें कि यह पेपर छः शिफ्ट में हुआ था और 17 से 18 नवंबर 2022 के बीच में हुआ था। आप देख सकते हैं आज है 25 नवंबर और ये 17-18 नवंबर को पेपर हुआ था। तो ये बहुत लेटेस्ट पेपर है। इसमें जितने भी प्रश्न हैं आपके आने वाले सभी एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट होगा। आप लोग 10 से 12 मिनट का ज़रूर समय दीजिए इस वीडियो में, आपको एक बेहतरीन क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जो रियलिटी में आपको एग्जाम में सिलेक्शन करवाएगा। तो हम लोग चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। बिना स्किप किए हुए वीडियो को अंत तक देखिए, बहुत मज़ा आएगा। तो पहला प्रश्न है, पूछा गया है कि 2011 में भारत की शहरी जनसंख्या का प्रतिशत कितना था? तो सही आंसर हो जाएगा इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत में शहरी जनसंख्या का प्रतिशत था, ये याद रखेगा। ये जो प्रश्न है हम आपको बता दें, हम इसको कई जगह देखे हैं OFFICIAL PAPER में पूछा हुआ ये प्रश्न कि शहरी जनसंख्या कितना प्रतिशत है। तो आप देख सकते हैं एक ही प्रश्न इधर से उधर पूछते रहता है। तो आप लोग पूरा देखिए इस वीडियो को और सभी प्रश्न को याद कीजिए। नेक्स्ट है दूसरा नंबर प्रश्न, 10 अप्रैल 2022 तक की स्थिति के अनुसार तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? तो अभी तमिलनाडु के राज्यपाल कौन है? R N Ravi, R N Ravi, याद रखिएगा। नेक्स्ट है तीन नंबर प्रश्न, जब उन्नीस सौ इक्यानवे की औद्योगिक नीति का शुभारंभ हुआ उस समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत के प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे, याद रखिएगा। और ये भी याद रखिएगा औद्योगिक नीति कब शुभारंभ हुआ था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था और उस समय प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे। नेक्स्ट है चार नंबर, किस ओलंपिक में फील्ड हॉकी को खेल के रूप में पहली बार शामिल किया गया था? तो सबसे पहली बार फील्ड हॉकी को शामिल किया गया था उन्नीस सौ आठ ईस्वी में, उन्नीस सौ आठ ईस्वी में। नेक्स्ट है पाँच नंबर प्रश्न, कर्नाटक के धार्मिक विरासत और समृद्ध संस्कृति को दर्शाने वाला करागा का उत्सव कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो करागा का उत्सव ग्यारह दिनों तक मनाया जाता है कर्नाटक में। नेक्स्ट है छह नंबर प्रश्न, किस शासक को सिक्कों पर उसके वीणा वादन करते हुए दिखाया गया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त को दिखाया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट है सात नंबर, पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत क्या है? तो ऊर्जा का प्राथमिक स्रोत आपका सूरज का प्रकाश है। नेक्स्ट है आठ नंबर प्रश्न, प्लाज्मा का चुंबकीय परिरोध नामक दृष्टिकोण किस तकनीक का वैज्ञानिक सिद्धांत है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा फ्यूजन रिएक्टर। नेक्स्ट है नौ नंबर, निम्नलिखित में कौन सा एक अंतर्देशीय नदी नदीय बंदरगाह है? वहाँ ऑप्शन रहा होगा, हम ऑप्शन को हटा दिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोलकाता एक अंतर्देशीय नदीय बंदरगाह है। नेक्स्ट है, कौन कोशिकाओं को एक निश्चित आकार प्रदान करता है? तो प्लाज्मा झिल्ली या सॉरी कोशिका झिल्ली जो है कोशिकाओं के एक निश्चित आदान आकार प्रदान करता है। नेक्स्ट है ग्यारह नंबर, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के प्रवर्तक पंडित जसराज किस घराने के अनुयायी थे? तो ये मेवाती घराने से आते हैं पंडित जसराज, याद रखिएगा। बारह नंबर प्रश्न है, किसे मास्टर दा, मास्टर दा के नाम से जाना जाता था जिन्होंने अप्रैल 1930 में भारत में चटगांव शस्त्रागार छापे का नेतृत्व किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुरसेन। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये सब प्रश्न आपको एग्जाम में मिलेगा, इसलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग रेगुलर वीडियो को देखिए और आप हमसे जुड़े रहिए। कुछ दिनों में आप खुद देखिएगा कि हमको कितना अच्छा जीके हमको कंटेंट याद होगा। मैं जितना भी वीडियो डाल रहा हूँ ना, उसको आप केवल एक बार देख लीजिए और याद कीजिए, फिर उसके बाद एग्जाम में जाइए, फिर हमसे आप मिलिएगा जरूर। छियासीवां संविधान संशोधन किस वर्ष अधिनियमित किया गया था? तो छियासीवां संविधान संशोधन 2002 में अधिनियमित किया गया था। नेक्स्ट है चौदह नंबर, कौन शुंग वंश का संस्थापक था जिसने अंतिम मौर्य सम्राट की हत्या करके अपना राज्य स्थापित किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पुष्यमित्र। और पुष्यमित्र शुंग वंश का संस्थापक था, याद रखिएगा। नेक्स्ट है पंद्रह नंबर, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका आजीविका मिशन को किस मंत्रालय ने लागू किया? तो इसका सही हो जाएगा ग्रामीण विकास मंत्रालय। नेक्स्ट है सोलह नंबर, हरित क्रांति के संदर्भ में एच वाई वी में एच का क्या अर्थ है? तो एच का हाई अर्थ है, एच का मतलब हाई, याद रखिएगा। सत्रह नंबर प्रश्न है, the ministry of utmost happiness नामक, the ministry of utmost happiness नामक उपन्यास के लेखक कौन है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा अरुंधति राय। नेक्स्ट है, किस ओलंपिक में भारतीय फुटबॉल टीम चौथे स्थान पर रही थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मेलबर्न में जब उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था, उस समय भारतीय फुटबॉल टीम चौथे स्थान पर थी। नेक्स्ट है उन्नीस नंबर और बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, जातिगत समानता का प्रचार करने के लिए डैश ने सत्यशोधक समाज की स्थापना की। तो सत्यशोधक समाज की स्थापना ज्योतिबा फुले ने की है। नेक्स्ट है फरवरी 2022 में करंट का प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस भारतीय शहर में गोवर्धन संयंत्र का उद्घाटन किया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा इंदौर। नेक्स्ट है, कौन सा आगरा के ताजमहल की नकल है? तो आगरा के ताजमहल का नकल जो कौन है? बीबी का मकबरा। नेक्स्ट है बाईस नंबर, भारत सरकार द्वारा प्रोजेक्ट एलिफेंट, प्रोजेक्ट एलिफेंट का शुभारंभ किस वर्ष किया गया था? तो प्रोजेक्ट एलिफेंट का शुभारंभ 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में किया गया। नेक्स्ट है, ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बहुत जगह हम देखे इस प्रश्न को। तीस नंबर, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों में केंद्र सरकार के पूंजी का स्वामित्व का अनुपात कितना है? तो फिफ्टी प्रतिशत। नेक्स्ट है, पक्सनिया एक परजीवी है, क्या है? एक कवक है। नेक्स्ट है पच्चीस नंबर, किस चोल वंश राजा ने तंजौर के राजराजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, राज राजा चोल ने राजेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया था। छब्बीस नंबर प्रश्न है, भारत में कौन सा धार्मिक समुदाय मुख्य रूप से पतेती उत्सव, ध्यान रखिएगा पतेती उत्सव, तो पतेती उत्सव कहाँ से? पारसी समुदाय मनाता है। नेक्स्ट है, सत्ताईस नंबर प्रश्न, एक प्रसिद्ध गायक कुमार गंधर्व, कुमार गंधर्व संगीत के किस विधा के लिए प्रसिद्ध है? तो ये हिंदुस्तानी शास्त्रीय के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, नागालैंड की कौन सी जनजाति मीम कुट उत्सव, ध्यान रखिएगा मीम कुट उत्सव मनाती है? तो कौन जनजाति है? कुकी जनजाति है। और कुकी जनजाति कहाँ पाया जाता है? तो नागालैंड में। और ये कौन सा उत्सव मनाया जाता है? तो मीम कुट उत्सव, याद रखिएगा। कौन सा हरा शैवाल है? तो क्लोरोफाइसी जो है हरा शैवाल है। नेक्स्ट है तीसरा नंबर प्रश्न और इंपॉर्टेंट प्रश्न, दुर्गेश नंदिनी पुस्तकें किनके द्वारा लिखा गया था? तो दुर्गेश नंदिनी पुस्तक जो है बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा लिखा गया था। इकतीस नंबर है, भारत के महान संगीतकारों में एक उस्ताद विलायत खान, उस्ताद विलायत खान किस वाद्य यंत्र के वादन के लिए विश्व स्तर पर प्रसिद्ध है? तो उस्ताद विलायत खान एक सितार वादक थे। नेक्स्ट है, कौन से वर्ण को, कौन से वर्ण को उत्तर वैदिक काल में उपनयन संस्कार के अनुष्ठान की अनुमति नहीं थी? तो किस वर्ण को? तो शूद्र वर्ण को उपनयन संस्कार के अनुष्ठान की अनुमति नहीं थी। इसको ध्यान में आप लोग रखिएगा। तैंतीस नंबर प्रश्न है, एक नवंबर 2019 के बाद सभी अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स स्पर्धाओं का आयोजन किसके नियमों के तहत किया जा रहा है? तो विश्व एथलेटिक्स के नियमों के अधीन किया जा रहा है। नेक्स्ट है चौंतीस नंबर प्रश्न, सोलह सौ बासठ में प्रतिपादित कौन सा नियम यह निष्कर्ष निकाला कि दाब और आयतन का गुणनफल लगभग स्थिर रहता है? तो ये कौन सा नियम है? बॉयल का नियम। केमिस्ट्री का प्रश्न है। पैंतीस नंबर है, जर्मन प्राणी विज्ञान अर्नेस्ट हैकल द्वारा सबसे पहले डैश में पारिस्थितिकी को ज्ञान के एक अलग क्षेत्र के रूप में वर्णित किया। तो कब किया था? तो अठारह सौ छियासठ में। किसने किया? तो अर्नेस्ट हैकल ने किया। नेक्स्ट है छत्तीस नंबर प्रश्न, कलामंडलम रमन कुट्टी नायर को किस वर्ष कथकली के में उनके योगदान के लिए संगीत नाट्य अकादमी फेलोशिप प्राप्त हुई? तो कब प्राप्त हुआ? 2004 में। नेक्स्ट है सैंतीस नंबर, किस कोशिकांग में यूरेट ऑक्सीडेज क्रिस्टल से बना न्यूक्लियॉइड नामक क्रिस्टलीय पदार्थ का केंद्रीय कोर होता है? तो इसका सही आंसर है पेरोक्सिसोम। नेक्स्ट है अड़तीस नंबर प्रश्न, पश्चिमी घाटों में होने वाले अधिकांश वर्षा डैश होती है क्योंकि आर्द्र हवाएं बाधित होती है और वहां घाटों के साथ ऊपर उठने को मजबूर हो जाती है। तो पश्चिमी घाटों में होने वाले अधिकांश वर्षा पर्वतीय होता है, ध्यान रखिएगा। उनचालीस नंबर प्रश्न है, किस भारतीय क्रिकेटर ने दिसंबर 2021 में क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा की? तो किसने किया दिसंबर 2021 में? तो हरभजन सिंह ने किया। ये आपका करंट का प्रश्न है। अब नेक्स्ट है चालीस नंबर प्रश्न, 1920 के दशक में सिंधु घाटी सभ्यता के दो प्रमुख शहरों की खोज उत्खनन एएसआई के किस महानिदेशक के नेतृत्व में हुआ? तो जॉन ह्यूबर्ट मार्शल के नेतृत्व में 1920 के दशक में सिंधु घाटी सभ्यता के दो महत्वपूर्ण शहर की खोज किया गया था। नेक्स्ट है इकतालीस नंबर, कौन सा मानसून, कौन सा मानसून अक्टूबर और नवंबर में तमिलनाडु तट, तमिलनाडु तट, दक्षिणी आंध्र प्रदेश, दक्षिणी पूर्वी कर्नाटक और दक्षिणी पूर्वी केरल में मूसलाधार बारिश का जिम्मेवार है? तो कौन, कौन सा मानसून के कारण मूसलाधार बारिश होती है? तो उत्तर पूर्वी मानसून।
नेक्स्ट है, कौन सा एक बागाती फसल है? बागाती मतलब प्लांटेशन फसल नहीं है, तो गेहूं प्लांटेशन फसल नहीं है। नेक्स्ट है तैंतालीस नंबर और इम्पोर्टेंट प्रश्न, भारत में पहला अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया गया था? तो इक्कीस जून 2015 से अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। और आप लोग ध्यान रखिएगा कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है, तो इक्कीस जून को मनाया जाता है। नेक्स्ट है चौवालीस नंबर, उड़ीसा में रथ यात्रा का केंद्र कौन सा मंदिर है? तो जगन्नाथपुरी मंदिर जो उड़ीसा में है वहीं से रथ यात्रा निकाली जाता है। नेक्स्ट है और इम्पोर्टेंट प्रश्न, पंडित शिव कुमार शर्मा के द्वारा कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है? तो पंडित शिव कुमार शर्मा जो है संतूर वादक है, ध्यान रखिएगा, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है। पंडित शिव कुमार शर्मा संतूर वादक है। नेक्स्ट है छियालीस नंबर, भारतीय संगीत का उल्लेख करते हुए नाट्यशास्त्र किसने लिखा? तो नाट्यशास्त्र किसने लिखा? तो भरत ने लिखा। नेक्स्ट है सैंतालीस नंबर, कर्नाटक में चिकमगलूर डैश की खेती के लिए प्रसिद्ध है। तो कर्नाटक में जो एक जगह है चिकमगलूर, वो कॉफ़ी के लिए प्रसिद्ध है। अड़तालीस नंबर है, नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो नमक का रासायनिक नाम सोडियम क्लोराइड है, जिसका सूत्र एन ए सी एल होता है। कौन अपने पिता के विरासत को आगे बढ़ाने वाला एक प्रसिद्ध तबला वादक है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जाकिर हुसैन एक तबला वादक है। पचास नंबर, लौह अयस्क खनिजों में से संबंधित कौन सा क्षेत्र उड़ीसा राज्य में स्थित है? तो उड़ीसा राज्य में कौन सा क्षेत्र है? मयूरभंज जो है लौह अयस्क खनिजों से संबंधित है और कहाँ पे है? उड़ीसा राज्य में स्थित है। तो इस वीडियो में हम लोग पचास प्रश्न कवर किए हैं। इसमें टोटल छः शिफ्ट पूछा गया है, तो लगभग ढाई सौ से तीन सौ इंपॉर्टेंट प्रश्न होगा। तो हम फिर नेक्स्ट वीडियो में हम ये सीरीज का अगला क्वेश्चन पचास क्वेश्चन हम लेकर आएंगे। अगर आपको मेरा थोड़ा सा भी मेहनत आपको अच्छा लगा होगा तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप मेरे साथ जुड़िए, आपको मैं विश्वास दिलाता हूँ अगर रेगुलर मेरे साथ रहिएगा तो आपका जीके अच्छा होगा और एग्जाम में आप फोड़ के आइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।